एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि पुलिस किसी इलाके में छानबीन कर रही है और वहां पानी में किसी महिला की लाश पड़ी हुई है। Darío उस लाश की तरफ जाने की कोशिश करता है और चिल्ला रहा है। पुलिस उसे रोकती है। एक महिला एक पेंटिंग को देख रही है जिसे देखकर उसका अतीत उसकी आंखों के सामने आ गया है। वो काफ़ी परेशान हो जाती है, वहाँ से तेज़ी में निकलती है। Alma अपनी साइकेट्रिस्ट के साथ है और उसे बताती है कि नींदों में उसके हर पल Darío आता है। उसका चेहरा नहीं दिखता पर वो होता है। उसके साथ बिताए एक एक पल उसे बेचैन कर देते हैं। अगले दृश्य में हम देखते हैं Esteban जेल से बाहर आता है। इसी बीच season 1 का आखिरी एपिसोड का दृश्य जब वो Darío के साथ था सामने आता है, जिसमें Darío कहता हुआ नजर आता है कि Esteban अब से उसके लिए काम करेगा। जॉय Esteban को लेने आती है। जॉय के Esteban को लेने आने की खबर उसके पेरेंट्स को नहीं है। जब Alma अपनी कार में बैठती है उसे रेड बलून दिखता है, ठीक वैसा ही जैसा Darío के गराज में होता था। Darío अपने गराज में पुशअप कर रहा है। ठीक उसी वक्त उसे किसी का कॉल आता है जो उससे कहता है हमें कुछ फुटेज मिला है, देखोगे? Darío फुटेज देखता है। लियो Alma को कॉल करती है और उससे पूछती है कि क्या वो उसे मिलने आ जाए। उसी वक्त उसके कैबिन में एक औरत आती है। लियो ये कहकर फ़ोन काट देता है कि उसे लेक्चर लेने जाना है। लियो उस औरत से कहता है इस इंटरप्शन से पहले हम कहाँ थे। जॉय Esteban को एक घर में ले जाती है, कहती है यहाँ मैं करीना के साथ आई थी, ये जगह ज़्यादा फैंसी नहीं है पर ठीक है। Esteban के पूछने पर जॉय उसे बताती है कि वो करीना को डेट कर रही है। वे हाफ वे डाउन से होते हुए एक कमरे में प्रवेश करते हैं। Esteban कहता है ये एकदम परफेक्ट है, वहाँ चाय कॉफ़ी आदि की व्यवस्था है। जॉय Esteban को कॉफ़ी के लिए पूछती है। एक औरत Alma से मिलने आती है और उसे बताती है कि Esteban बाहर आ गया है। जॉय Esteban से पूछती है कि Darío का क्या हुआ, उस रात क्या हुआ था उसके साथ, फैक्ट्री में उस धमाके के बाद, क्या तुम उसके संपर्क में हो? Alma की थेरेपिस्ट से वही औरत जो पहले दृश्य में पेंटिंग देखकर भाग गई थी मिलने आती है। उसे कहती है कि वो उसकी थेरेपी ग्रुप ज्वाइन करना चाहती है। एक वॉइस ओवर जो विलन और बुरे के बारे में है चलता है, जिसके दौरान स्क्रीन पर Darío के चलने के, Esteban के एक सड़क पर चलने के और Alma के Darío को याद करने के फ्लैशेज आते हैं। दिखाया जाता है जहां Esteban Darío को मिलता है और उस पर पिस्तौल तान देता है, लेकिन उस वक्त वहाँ एक पुलिस वाला आता है। Darío और Esteban भाग जाते हैं। Esteban पुलिस से बचने के लिए एक चर्च में घुसता है, जहां एक नकाबपोश शख्स आकर चर्च में बैठे लोगों को एक एक करके शूट करने लगता है। वो जब Esteban पर गोली चलाता है, Esteban बाइबल सामने कर देता है। दूसरी गोली दागने से पहले एक पुलिस वाला उस नकाबपोश आदमी को शूट कर देता है। जॉय अपनी दोस्त करीना को लेकर किसी अजनबी जगह पर जाती है। वे एक कमरे में छानबीन करती हैं और उन्हें वही बाइबल मिलती है जिस पर गोली का निशान है। Alma Darío का लास्ट वीडियो जो उसने मरने से पहले भेजा था देखती है और बिलख बिलख कर रो पड़ती है। वो अपना फ़ोन फेंक देती है बालकनी के बाहर रोड पे। बाहर बारिश हो रही है, वहाँ Darío आता है और वो फ़ोन उठा लेता है। फिर Darío बालकनी में आता है और Alma को ज़बरदस्ती किस करने लगता है। Alma नींद से जागती है, ये उसका सपना था।
थेरेपिस्ट मोनिका के सेशन में Alma, वो औरत जिसने हालिया ज्वाइन किया था और कुछ महिलाएं हैं, वो औरत जिसने पेंटिंग देखी थी बताती है कि पेंटिंग देखने के बाद उसे उसका अतीत पीछे खींच रहा है और वो एक ग्रीक कहानी सुनाती है जिसमें एक औरत और एक जवान लड़के का प्रेम प्रसंग है। ये सुनकर Alma भड़क जाती है। थेरेपिस्ट Alma को रोकती है। Alma अपने बिहेवियर के लिए माफ़ी मांगती है। Darío एक ऑफिस से निकलकर आता है। कार में से एक लड़की निकलती है। Darío से कहता है स्वीटहार्ट और उसे किस करता है। दूसरे कोने पे खड़ी Alma ये देख रही है और उसकी आंखें भर आई हैं। एपिसोड के शुरुआत में हम देखते हैं Alma Darío को उसकी गर्लफ्रेंड जूलिया को किस करते हुए देखती है और वहां से चली जाती है। Darío जूलिया को एक लॉकेट गिफ्ट करता है। जूलिया कहती है कि मैं तुम्हारे बारे में कुछ अलग फील कर रही हूँ। Alma थेरेपिस्ट मोनिका को बताती है कि वो वापस आ गया है और अब कोई नई साजिश के तहत आया होगा। मोनिका कहती है कि ये सब उसका वहम है, 2000 किलोमीटर की यात्रा करके वो तुम्हें परेशान करने नहीं आया होगा और तुम उस लड़की से बिल्कुल भी मत मिलना, वो तुम्हारे लिए एक ड्रग्स के जैसा है जिसे तुम्हें छोड़ना है। Esteban एक होटल में खाना सर्व कर रहा है बच्चों और बुज़ुर्गों को। वहाँ एक पादरी आता है जो उससे कहता है हम बुज़ुर्गों के लिए घर बना रहे हैं, क्या तुम हमारी मदद करोगे? Esteban हाँ कहता है। अगले दृश्य में Esteban Darío के साथ बैठा है और अपनी नई पहचान के लिए रिहर्स कर रहा है जिसका नाम है इनिगो लेस्कानो, जो मैक्सिकन सिटी में काम करता है। Darío Esteban को एक फर्जी पासपोर्ट देता है जिस पर इनिगो लेस्कानो का नाम है और वे किसी ट्रस्ट के लिए फंड इकट्ठा करने की बात करते हैं। इनिगो लेस्कानो अपना पासपोर्ट दिखाकर होटल में प्रवेश करता है। वहाँ उसकी बेटी जूलिया मिलने आती है, यानी इनिगो Darío का ससुर है। इनिगो Darío को बताता है कि ट्रिप शानदार रही। जूलिया अपने पिता से मिलकर खुश हो जाती है। जब वे तीनों बार में बैठे होते हैं तब Darío को Esteban की शक्ल का एक आदमी दिखता है और Darío को वो पल याद आ जाते हैं जब Esteban ने उस पर बंदूक तानी थी। उसके चेहरे पर चिंता की लकीरें देखकर जूलिया और ससुर जी पूछते हैं क्या हुआ? Darío कहता है थोड़ा सर में दर्द है। घर में Alma और जॉय बात करती हैं। जॉय जब Alma को बताती है कि वो Esteban से मिली तब Alma गुस्सा हो जाती है। दोनों में बातूनी झगड़ा होने लगता है। उनकी बात बढ़ते बढ़ते एक झगड़े पे पहुंच जाती है जहां जॉय कहती है कि एक 25 साल के लड़के के चक्कर में उसने सब कुछ गंवा दिया, घर, नौकरी और अब अपने मायके में आके रह रही है। फिर वो कहती है जो भी हो जॉय अपनी माँ के साथ है। Darío जूलिया के लिए एक हार्ट शेप गुब्बारा लाता है। जूलिया अपनी माँ की पोशाक पहनती है जिसे देखकर उसका पिता भावुक हो जाता है और कहता है तुम बहुत प्यारी लग रही हो मेरी बच्ची।
थेरेपी सेशन में लीज अर्जेंटीना के एक पोइट की कविता सुनाती है। इनिगो और Darío फुटेज देख रहे हैं और वो बात करते हैं कि ये हूबहू Darío जैसा दिखता है, बस आंखें थोड़ी सी अलग हैं। वही औरत जिसने Alma को Esteban के जेल से बाहर आने की खबर दी थी, एक आदमी से Esteban के बारे में जानकारी हासिल कर रही है। वो आदमी बताता है कि Esteban बदल गया है, वो बच्चों और बुज़ुर्गों को खाना खिलाता है, महिलाओं के लिए घर बनवाने में मदद कर रहा है। Esteban के घर एक लिफाफा आता है जिस पर लिखा है grand hotel. Alma grand hotel पहुंचती है। लिफ्ट में वो जूलिया से कहती है वो जूलिया से कहती है कि Darío और वो प्रेमी हैं और Darío के बारे में जूलिया को Alma की राय सुननी चाहिए। जब जूलिया उसकी बात नहीं सुनती तब वो उसे अपना कार्ड देती है। इसी बीच वहाँ Darío आ जाता है। Alma वहाँ से जाने लगती है। जूलिया के कमरे में जाने के बाद Darío Alma को रोक लेता है और उससे कहता है कि क्या तुमने जूलिया को यह सब बताकर कर सही किया? Alma कहती है कि वो एक धोखेबाज है और हो सकता है वो उस लड़की के साथ भी छल कर रहा हो, इसलिए उसे आगाह करना ज़रूरी है। Darío कहता है कि Alma को छोड़कर जाना उसके लिए सबसे मुश्किल बात थी। Alma कहती है झूठी बातों को छोड़ो, क्योंकि वो जानती है कि Darío सिर्फ अपने 200 मिलियन डॉलर और फैक्ट्री के लिए वापस लौटा है। Darío कहता है जूलिया का इससे कोई संबंध नहीं है और तुम्हें लगता है मैं यहाँ 200 मिलियन डॉलर के लिए आया हूँ? फिर चुप हो जाता है। जूलिया अपनी दोस्त को बुलाती है, वे दोनों पार्टी करने जाती हैं। इनिगो लियो को कॉल करता है और पूछता है मेरी बेटी की शादी का कार्ड मिल गया ना? लियो कहता है हाँ आ जाऊंगा अगले शनिवार। Darío Alma से कहता है मैं सच कह रहा हूँ, मैंने तुम्हें कोई इनविटेशन नहीं भेजा। Alma उसे बताती है कि वो उसके पुराने घर पे आया था और अब उसका डाइवोर्स हो गया है, वो अब लियो के साथ नहीं रहती और पास में ही माँ पापा के यहाँ एक बिल्डिंग में रहती है। Darío से कहता है कि हम एक दूसरे के लिए बने हैं और यही सही होगा कि हम एक हो जाएं। उसी दौरान उसके रूम में ससुर जी आ जाते हैं। Alma बेड के नीचे छिप जाती है। इनिगो Darío को लॉबी में आने को कहता है। वे दोनों जाने लगते हैं। Darío कहता है आप चलिए, मैं अपना फ़ोन लेकर आता हूँ। Alma को किसी का कॉल आता है और वो वहाँ से निकल जाती है। जूलिया होटल की छत पे खड़ी है जब इनिगो सिगार जलाते हुए बाहर आता है, देखता है नीचे एक लाश आकर गिरी है जो खून से लथपथ है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं जूलिया छत से नीचे गिर रही है और ऊपर Alma उसे खड़ी देख रही है। Darío चीख रहा है, इनिगो उसे संभालता है। Alma तेज़ी में होटल से निकल रही है। Esteban उसे वहां से निकलते हुए देख रहा है। फॉरेंसिक टीम के लोग जूलिया की लाश ले जा रहे हैं। पुलिस Darío और इनिगो से पूछताछ करती है। Darío कहता है ये सब कैसे हुआ नहीं पता, मैं बस जैसे उठा किसी ने मुझे जूलिया की मौत की खबर दी। जॉय और करीना टीवी देख रही हैं। Alma जब वहां पहुंचती है, जॉय उसे टीवी देखने के लिए बुलाती है। Alma टीवी देखते देखते याद करती है Darío छत पे खड़ा है और वो उसे उठाकर कहती है कि जूलिया नीचे गिर गई है। वो ये सुनकर दंग रह जाता है और कहता है मैंने ये सब नहीं किया। और वे फ्लैशेज जब वो लिफ्ट में जूलिया से मिली थी, जॉय Alma के चेहरे पे उदासीनता नोटिस करती है। पुलिस जूलिया की दोस्त से पूछताछ करती है। पुलिस वाले को जूलिया के रूम में Alma का कार्ड मिलता है। Alma Darío से कह रहा है, ये सब रियल नहीं है, शांत हो जाओ। Darío रिप्लाई करता है, वो मैं नहीं था, मैंने ये सब नहीं किया। Alma भी कहती है कि इसमें मेरा भी कोई हाथ नहीं है। इस दृश्य के टूटने से Alma नींद से जग जाती है, वो अपना मुंह धोती है। उसी बीच जॉय Alma को टीवी देखने के लिए बुलाती है। लीज अपने घर पर जूलिया के मरने की खबर देख रही है। दूसरी तरफ Esteban भी। Alma जूलिया के मरने की न्यूज़ देखती है। लियो जब ये खबर देखता है तो वो लिफाफा उठाता है और शादी के कार्ड पर देखता है जूलिया के साथ Darío का नाम है। लियो ये देखकर Darío को गाली बकता है। Darío और इनिगो आपस में बात कर रहे हैं। इनिगो उसे बताता है कि सारे सिक्योरिटी कैमरा बंद थे और सब कुछ तर्कों पर टिका है। पुलिस का कहना है कि जूलिया ने शराब पी थी, इसलिए हो सकता है उसकी मौत एक हादसा हो। Darío को इनिगो बताता है कि जूलिया पिछली रात अपनी माँ को बहुत याद कर रही थी। उसने अपनी माँ की पोशाक भी पहनी थी और एक एल्बम उसे दी थी। Darío से कहता है, किसी ने मुझे जगाया और कहा कि ऐसा हुआ है, और रोने लगता है। इनिगो भी फिर अपनी बेटी के गम में रोने लगता है। Esteban मोंटानिया से मिलने जाता है। Alma लीज से मिलती है। जॉय करीना को कहीं ले जा रही है। मोंटानिया Esteban से सब कुछ सुनने के बाद कहती है कि उसे उसकी किसी भी बात पर भरोसा नहीं है। लीज Alma से कहता है, क्या तुम Darío और जूलिया के बारे में बात करना चाहती हो? Alma कहती है, नहीं, मुझे आपकी कहानी में दिलचस्पी है। Esteban उगेनिया से कहता है, मेरे साथ धोखा हुआ है, ये सब मैंने अपना पैसा पाने के लिए किया था। मैंने इनिगो की आइडेंटिटी ली थी, पर जब मैं पैसा लेने गया मुझे महसूस हुआ कि ये उन सब की चाल थी। लीज Alma को बताती है कि जब Darío सत्रह साल का था तब उनका अफेयर था। जॉय एक डेड बॉडी का निरीक्षण कर रही है और अपने दोस्त से पूछती है। वो उसे बताता है कि अब तक सारे इशारे सुसाइड की तरफ हैं। जॉय उससे कहती है, इसका एक नाखून गायब है। उसका दोस्त कहता है, हाँ, इसकी जांच चल रही है। Esteban मोंटानिया को बताता है कि वो भगवान की वजह से ज़िंदा है और उसे वो बाइबल वाली कहानी सुनाता है। लीज Alma से कहती है, मैं Darío के बारे में अब कोई बात नहीं करना चाहती। Alma उसे अपना कार्ड देती है और कहती है, अगर तुम्हें लगे कि बात करनी है तो प्लीज़ मुझसे संपर्क करना। Alma के पास Darío का मैसेज आता है कि मैं तुमसे मोटेल में मिलना चाहता हूँ नौ बजे। मोंटानिया किसी से फ़ोन पे बात करती है कि मुझे Darío की हर रिपोर्ट चाहिए। उसके बाद वो इनिगो से मिलती है। इनिगो उससे कहता है, पता नहीं मेरी बेटी ने ऐसा क्यों किया, सब कुछ सही चल रहा था। मोंटानिया उसे बताती है कि शायद उसने एंटी डिप्रेशन पिल्स भी ली थी।
जॉय रिसर्च कर रही है और वो करीना से कहती है, टेलीस्कोपिक कॉक्सोफेमोरल फ्रैक्चर्स एक बाहियात एक्सक्यूज़ है। करीना उसे कहती है, तुम्हारे और तुम्हारे दोस्त मुरिकिया के बीच क्या चल रहा है? जॉय कहती है, मेरे पास वो एक लता कॉन्टैक्ट था जिसके ज़रिए मैं ये जान सकती थी। करीना कहती है, तुम सच में लेस्बियन नहीं हो, तुम एक फ्रस्ट्रेटेड लेस्बियन हो। जॉय ये कहकर चली जाती है कि उसे इस बारे में कोई बात नहीं करनी। मोटेल में Alma Darío से कहती है, ये सब क्या है? हमें कैमरास का पता करना होगा, इस मौत से तुम्हारा या मेरा कोई ताल्लुक नहीं है। इनिगो छत पर जाकर वो पोशाक जलाता है जो जूलिया ने पहनी थी। Darío Alma से कहता है, चलो कहीं दूर चलते हैं इस सबसे। Alma कहती है, इन सब बातों के लिए ये सही समय नहीं है। उसी दौरान Alma को कॉल आता है। वो कहती है, मेरी थेरेपिस्ट का कॉल है, उसने कई बार मुझे कॉल किया। लियो इनिगो को Alma और Darío के साथ में फ़ोटो दिखाता है और कहता है कि Darío एक साइको है। इनिगो ये सुन के जाने लगता है। लियो कहता है, ये समय धीरज से काम लेने का है, कोई जल्दबाजी ठीक नहीं हो गई। इसी दौरान तुम उस पर नज़र रखो और बाकी मुझ पे छोड़ दो। Esteban और जॉय आपस में बात कर रहे हैं। उसी दौरान जॉय के पास लियो का फ़ोन आता है और वो कहता है, मैं जानता हूँ Esteban तुम्हारे साथ है, मेरी उससे बात करवाओ। Esteban ना करता है और जॉय को कहता है कॉल काट दो। लियो फिर से कॉल करता है और Esteban को कॉल उठाना पड़ता है। जांच में पता चलता है कि जो नाखून मिला था उसका डीएनए टिश्यू विक्टिम को बिलोंग नहीं करता। उसी बीच इंस्पेक्टर को कॉल आता है कि Alma मोटेल छोड़ रही है, क्या मैं उसका पीछा करूं? इंस्पेक्टर कहती है, तुम Darío पे नज़र रखो, Alma को जाने दो। पुलिस वाला उसे फॉलो नहीं करता। कार में हम देखते हैं पीछे Darío छिपा हुआ है और Alma गाड़ी चला रही है। इनिगो Darío को आवाज़ लगाता है। ठीक उसी दौरान एक पुलिस वाला आकर कहता है कि आप दोनों का डीएनए टेस्ट करना है, मेरे साथ आइए। लियो Esteban से मिलता है और कहता है, मुझे लगता है अब तुम Darío के साथ नहीं होगे, मैं चाहता हूँ तुम मेरी इस केस में मदद करो, हम मिलकर उसे सज़ा दिलवा सकते हैं। Esteban कहता है, मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है। Darío और इनिगो के टेस्ट के बाद वे पुलिस से पूछते हैं, क्या इस डीएनए टेस्ट से कोई क्लू मिल जाएगा? पुलिस कहती है, शायद। ये अंदाज़ा तो लगाया ही जा सकता है कौन उस वक्त वहाँ मौजूद था। Darío कपड़े बदलने जाता है। पुलिस इनिगो से कहती है, हमें जूलिया का फ़ोन नहीं मिला है, अगर वो मिल जाए तो बहुत सारी बातें हल हो सकती हैं। थेरेपी सेशन में एक औरत को सुना रही है और Alma को याद आती है मोटेल में Darío के साथ की रात, जब वो कह रहा होता है, Alma तुम मुझ पर भरोसा करो, मैंने ये सब नहीं किया। सेशन के बाद लीज Alma को अपना नंबर देती है और कहती है, तुम जब चाहो मुझे कॉल कर सकती हो। इनिगो Darío से बात करता है, तभी वो नोटिस करता है कि Darío के पास नया फ़ोन है। Esteban तहकीकात करने के लिए होटल जाता है।
इंस्पेक्टर अपने स्टाफ को समझाती है कि जूलिया उस रात काफ़ी स्ट्रेंज बिहेव कर रही थी और उसने पार्टी ऐसे ही नहीं छोड़ी, उसके पास एक टेक्स्ट मैसेज आया था और किसी ने जानबूझकर उसका फ़ोन इन्वेस्टिगेशन से पहले गायब किया है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं Alma जूलिया को कॉल करती है और पूछती है कि वो कहाँ है। जूलिया कहती है कि वो छत पर है। इंस्पेक्टर कहती है कि उस दौरान टॉप फ्लोर के सिक्योरिटी कैमराज भी बंद थे या उन्हें बंद किया गया था। लियो इंस्पेक्टर मोन्टानिया को खोजता हुआ आता है, उन दोनों का परिचय होता है और लियो उससे कहता है कि मेरे पास जूलिया की मौत के संदर्भ में कुछ प्रूफ है। Alma घर पहुंचती है और जॉय और उनकी बातचीत होती है। उसी दौरान Alma को एक मैसेज आता है। Darío और इनिगो जहां जूलिया गिरी थी उस जगह खड़े हैं और बातचीत कर रहे हैं। Darío काफ़ी नॉर्मल है। ये देखकर इनिगो को गुस्सा आ जाता है। इनिगो Darío से कहता है, मेरी बेटी तुम्हें प्यार करती थी। Darío कहता है, मैं भी। इनिगो कहता है, मुझे इस बात पे भरोसा नहीं है और Darío को मारने लगता है। Darío चीखता है, तुमने गलत आदमी से पंगा लिया है इनिगो। ठीक उस वीडियो में जो आदमी था उसकी तरह, याद है? पुलिस उन दोनों को रोक लेती है। Darío से मोन्टानिया पूछताछ कर रही है। Darío कहता है, मैं बस अपने रूम गया था और सो गया था। उसी दौरान वहाँ Alma आ जाती है और कहती है, मैं Darío की लॉयर हूँ। ऑफिसर कहता है, डिटेक्टिव मोन्टानियो से मिलने के लिए आपको इंतज़ार करना होगा, मैं उनसे पूछ के आता हूँ। मोन्टानिया उससे पूछती है, तुम्हारे हाथ पे ये चोट का निशान कैसे आया? उसी दौरान वहाँ Alma आती है और कहती है, Darío उस रात Alma के साथ था। लियो ये सुनकर दंग रह जाता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं Esteban छोटा है और Alma भी। वो Alma को एक पार्टी में प्रपोज करता है। Alma उसे कहती है कि मेरा बॉयफ्रेंड है लियो। उसके बाद Esteban को एक लड़की मिलती है जो कोई और नहीं Darío की माँ लुसिंडा थी। Esteban Alma के फोटोज़ देख रहा है और अपना बचपन याद कर रहा है। Alma डिटेक्टिव मोन्टानियो से कहता है कि आपके पास Darío के खिलाफ अरेस्ट वारंट है। डीएनए से ये साबित नहीं होता कि वो गुनहगार है, वो उसका बॉयफ्रेंड है और लाजमी है उन्होंने सेक्स किया होगा पिछले दिनों में, तो जूलिया की बॉडी पे Darío का डीएनए मिलना साधारण बात है। ये कहकर Alma Darío को वहां से ले जाने लगती है। डिटेक्टिव मोन्टानिया कहती है, ये तुम्हें महंगा पड़ेगा Alma. लियो ये देखकर चौंक जाता है। वो Alma से कहता है कि तुम इतनी पागल कैसे हो सकती हो साइकोपैथ के लिए। लियो Darío से लड़ने लगता है। Alma ये सब रोकती है और Darío को ले जाती है। Darío जब अपने कमरे में जाता है, देखता है वहाँ इनिगो पहले से मौजूद है और वो कमरे में कुछ तलाश कर रहा है। Darío कहता है, मैंने आपसे कभी झूठ नहीं बोला और सच यही है कि इस खून का जिम्मेदार मैं नहीं हूँ, इसलिए आप मुझ पर संदेह करना छोड़ दें। Darío कहता है, आप मेरे दूसरे पिता की तरह हैं और आप ये बात स्वीकार कर लीजिए कि जूलिया की मौत एक हादसा है। जॉय Esteban से कहती है कि Alma और Darío के बारे में उसकी क्या राय है। Alma काफ़ी स्ट्रेंज बिहेव कर रही है। Esteban कहता है, मुझे इन सब बातों में इन्वॉल्व मत करो और अच्छा होगा कि तुम भी दूर रहो।
उस दौरान वहाँ करीना आती है। जॉय करीना से बात करने के लिए उसके साथ चली जाती है। डिटेक्टिव मोंटानिया और बाकी के अफसर जूलिया के फ़ोन के बारे में बात करते हैं। अफसर कहता है कि उसका फ़ोन किसी कंपनी के नाम से रजिस्टर्ड था, उसका अब तक कोई पता नहीं चला है। जॉय और करीना बैठ के बात कर रही हैं। जॉय कहती है वो उससे प्यार करती है। Alma Darío से पूछती है कि तुम मुझे सब सच बताओ ताकि मैं तुम्हारी मदद कर सकूं। Darío कहता है उसे बस इतना याद है कि जूलिया ने उसे फ़ोन किया था, वो ऊपर गया था, उसने जूलिया से कहा था कि वो नीचे आ जाए। तब जूलिया ने अपनी माँ की कहानी सुनाई थी और कहा था कि दुनिया में कुछ भी रियल नहीं है, लाइफ एक भ्रम है। उसके बाद क्या हुआ Darío को कुछ भी याद नहीं है। Alma कहती है Esteban से तुम्हारा क्या नाता है? Darío कहता है कि मैंने उसे पैसे वसूलने के लिए भेजा था एक झूठी आइडेंटिटी देकर, लेकिन उसे लगा कि ये सब प्लान्ड है, तब उसने मुझ पर अटैक किया, लेकिन एक पुलिस वाला आ गया और मैं वहाँ से भाग गया। तब से हम साथ नहीं हैं, पर Esteban जूलिया के केस में कहीं से भी इन्वॉल्व नहीं है। Alma कहती है जूलिया की मौत की रात Esteban वहीं था, जब मैं होटल से निकली मैंने उसे होटल के बाहर देखा था। Esteban फादर से बाइबल के बारे में बात कर रहा है। अगले दृश्य में हम देखते हैं दो Darío हैं अलग-अलग स्थान पर, एक Alma के साथ सो रहा है और एक लीज के साथ। Alma जब जागती है तब कहती है मुझे तो पता भी नहीं कि मैं किस Darío के साथ हूँ। Alma Darío से कहती है मैं जा रही हूँ, तुम यहीं रुको, नहीं तो हमें लोगों को एक्सप्लेनेशन देना पड़ेगा। उसी दौरान वहाँ थेरेपिस्ट आ जाती है। वो Alma से कहती है तुम सच में ये सब कर रही हो, खैर तुम्हारी ज़िंदगी है, जो मर्जी आए करो। लियो इनिगो से कहता है तुम मेरा साथ दो, मैं Darío को नहीं छोड़ूंगा। इनिगो कहता है तुम मुझसे अपनी पर्सनल दुश्मनी निकालो, मुझे इस सबसे मतलब नहीं है। जूलिया की मौत आत्महत्या थी, एक हादसा था और मैं ये सब छोड़कर जा रहा हूँ, मैं कोई रिवेंज नहीं चाहता। जॉय जब Alma को पुकारते हुए घर में घुसती है, देखती है वहाँ Darío है। वो गुस्से में उसे मारती है, गालियाँ देती है और उसका बैग बालकनी से बाहर फेंक देती है। Alma Esteban से मिलती है और पूछती है कि मुझे Darío का सच बताओ। Esteban उसे एक दिलचस्प कहानी बनाकर सुनाता है। Alma कहती है तुम पर भरोसा नहीं किया जा सकता। Esteban कहता है तुम्हें हंसी नहीं आई, मैंने अरसे से तुम्हें हंसते हुए नहीं देखा। तब वो उसे कहता है कि जब उसने Alma को प्रपोज़ किया था पार्टी में, एक और लड़की थी जो उसके जैसा फील कर रही थी और वो कोई और नहीं Darío की माँ लुसिंडा थी। पुलिस सिक्योरिटी कैमरास चेक करती है और देखती है कि Darío और Alma लॉबी में सेक्स कर रहे थे और वहाँ उस होटल में Esteban आया था। इनिगो डिटेक्टिव मोंटानिया से मिलता है और कहता है मुझे अपनी बेटी की बॉडी रिकवर करनी है ताकि मैं उसे आखिरी विदाई दे सकूं और यहाँ से हमेशा के लिए जा सकूं। डिटेक्टिव मोंटानिया कहती है हमने अपनी रिसर्च कर ली है और सच यही है कि आपकी बेटी ने आत्महत्या नहीं की, उसका कत्ल हुआ है।
एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं छोटा Darío कविता पढ़ रहा है और एक औरत जिसका नाम लीज है उसे फिल्मा रही है। Alma और लीज आपस में बात करती हैं। Alma कहती है कि Darío की तरह ही एक और लड़का है। लीज Alma को कुछ डायरीज देती है और कहती है ये सब वो मुझे सुनाता था। Alma कहती है वो पढ़कर जल्द ही वापस कर देगी। लीज कहती है इस बात का ध्यान रखना कि किसी भी कीमत पर यह Darío के हाथ ना लगे। जॉय एक लड़के से मिलती है पर वो समझ नहीं पाता वो कैसे उसकी मदद करे। जॉय कहती है कि हो सकता है ये कत्ल Darío ने किया हो क्योंकि जूलिया की बॉडी पे जो फ्रैक्चर्स मिले हैं वे अलग हैं। वो लड़का जॉय को डिनर के लिए पूछता है, जॉय उसे ना कर देती है। डॉक्टर इनिगो और डिटेक्टिव मोंटानिया को फ्रैक्चर्स के एक्सरे दिखाता है और कहता है ये किसी हादसे के पहले के हो सकते हैं। डिटेक्टिव मोंटानिया और इनिगो उसके बाद होटल का फुटेज देखते हैं जिसमें Alma जूलिया को फोर्स कर रही है उसकी बात सुनने के लिए और बाद में उसे काट देती है। Alma को रोड पर Darío का हमशक्ल जाता हुआ दिखता है, वो उसे आवाज़ देती है पर Darío का हमशक्ल उसे रिस्पॉन्स नहीं करता। Alma उसका पीछा करते होटल पहुंचती है, वो बंदा कमरे में घुस जाता है। उसी वक्त इनिगो आता है और Alma से पूछता है वो कहाँ जा रही है। Alma कहती है Darío से मिलने। इनिगो कहता है तुम जानती हो Darío यहाँ नहीं है। इसके बाद Alma वहाँ से चली जाती है। Esteban से मिलने मोंटानिया आती है। Alma अपने घर में Darío को ढूंढती है पर जॉय आकर कहती है उस साले को मैंने घर से बाहर निकाल दिया, मैं अपने घर में किसी मर्डर के साथ नहीं रह सकती। Alma कहती है हम इस बारे में बात करेंगे बाद में, पहले मुझे ये बताओ Darío कहाँ है। इसी दौरान वहाँ लियो थेरेपिस्ट के साथ प्रवेश करता है। Esteban डिटेक्टिव मोंटानिया को वो कार्ड दिखाता है जो उसके पास आया था और कहता है तुम्हें अंदाज़ा है ये आत्महत्या नहीं है। मोंटानिया कहती है फिर किसने मारा है? Esteban ने। Esteban कहता है Esteban ऐसा क्यों करेगा? एक कारण है पैसा, पर उस लड़की को मार के Esteban को पैसा नहीं मिलेगा तो वो ऐसा नहीं करेगा। फिर Esteban Darío को एनालाइज करके बताता है कि हो सकता है इसके पीछे Darío हो, वो आया हो छत पर और बातचीत में अपना आपा खो बैठा हो और उसने जूलिया को नीचे फेंका हो। थेरेपिस्ट और लियो Alma से कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, हम जानते हैं Darío तुम्हारी ज़िंदगी में घुस गया है, तुम उससे ज़्यादा ही ऑब्सेस्ड हो, हम तुम्हें बस ये कहने आए कि हम तुम्हारी हर संभव मदद करेंगे। Alma कहती है मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत नहीं है, तुम सब लोग मुझे अपने हिसाब से जीने दो और अभी मेरे घर से निकल जाओ। वे तीनों वहाँ से चले जाते हैं। Alma लीज को दी हुई डायरी पढ़ने लगती है। उसी दौरान वहाँ Darío आता है, कहता है तुम्हें पता है क्या हुआ? Alma कहती है नहीं बताओ। Darío कहता है मैं नहा के आता हूँ फिर पूरी कहानी बताऊंगा। पुलिसकर्मियों को जूलिया का फ़ोन मिल जाता है। Esteban एक बुढ़े से मिलता है जो उसे कुछ मेडिसिन की जानकारी देता है और बताता है वे सारी दवाइयाँ 40 प्लस की महिलाओं के हार्मोन्स बढ़ाने का काम करती हैं। रोड पे इनिगो Darío के हमशक्ल को देखता है और उसे टोकता है, पर वो इनिगो को नहीं सुनता और कहता है, आप गलत आदमी को देख रहे हैं, मैं कोई Darío वारियो नहीं हूँ। इनिगो उससे उसका नाम पूछता है, Darío का हम शक्ल कहता है, मेरा रास्ता छोड़िए, और वहाँ से चला जाता है। Esteban डिटेक्टिव मोंटानिया से पूछता है, तुम्हारी इस मर्डर के बारे में क्या राय है? मोंटानिया कहती है, ये मर्डर Alma ने किया है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं Alma और जूलिया आपस में लड़ रही हैं, जिसके बाद Alma जूलिया को धक्के देके नीचे गिरा देती है और Darío जो कि छत पे खड़ा है उसे जगा कर कहती है, चलो यहाँ से निकलते हैं, जूलिया मर चुकी है। इनिगो और Darío रोड पे चलते हुए बात कर रहे हैं। इनिगो कहता है कि मैंने तुम्हें अपने बेटे जैसा माना है, पुलिस को Alma पर शक है और आज मुझे जूलिया का फ़ोन मिला है, हो सकता है इसे Alma ने छुपाया हो, मैं चाहता हूँ तुम इसे पुलिस के हवाले करो, जो तुम्हें सही लगे वो करो, मेरी बेटी तुम्हें प्यार करती थी और मैं तुम्हें अपने बेटे की तरह मानता हूँ, आशा है तुम इस फ़ोन को किसके हवाले करना है इसका सही डिसीजन लोगे। और वो फ़ोन Darío को दे देता है और पूछता है, मुझे सच बताओ उस रात क्या हुआ था। लियो Alma के घर आता है, उसे कहता है, मैं यहाँ एक्स हस्बैंड के रूप में नहीं आया, मैं एक लॉयर के रूप में तुम्हारी मदद करने आया हूँ। ऑफिशियली पुलिस को जूलिया मर्डर केस में तुम्हारे ऊपर शक है। Alma कहती है, अगर तुम मेरी मदद कर सकते हो तो एक काम करो, मुझे पैट्रिका गार्सिया को ढूंढने में मदद करो, इस वक्त सिर्फ वो ही है जो हमारे काम आ सकती है और कोई नहीं। Esteban और मोंटानिया केस को डिस्कस कर रहे हैं। मोंटानिया कहती है, एलिवेटर में Alma काफ़ी भड़की हुई थी, जब वो टेरेस पे जूलिया से मिली होगी अपना आपा खो गई होगी, वो नहीं चाहती होगी कि वो Darío को किसी और के साथ शेयर करे। गहरे प्यार में अक्सर लोग ऐसा सोचते हैं, इसलिए उसने जूलिया को धक्का दिया होगा, चूँकि वो ड्रंक थी, ऐसे में Alma के लिए ये आसान होगा। जॉय Esteban से मिलने आती है, कहती है मुझे आपसे बात करनी है। जॉय उसे बताती है कि 40 प्लस होते ही महिलाओं में एक हार्मोनल डिसबैलेंस आता है, हो सकता है Alma उससे गुजर रही हो, उनकी सेक्सुअल अपील और मेंटल डिसबैलेंस बढ़ जाते हैं। थेरेपिस्ट लीज से मिलती है, कहती है मैंने लियो और जॉय से मिलकर Alma की मदद करने की कोशिश की पर वो कंफ्यूज्ड है। उसी दौरान उसे Alma का मैसेज आता है, लीज जल्दबाजी में वहाँ से निकल जाती है। Darío और इनिगो जूलिया की लाश को दफन करते हैं। इनिगो कहता है, Darío तुम्हें सही के साथ रहना है, मुझे तुम पर भरोसा है। Darío को जूलिया के साथ बिताए पल याद आते हैं और वो सब याद करके वो भावुक हो जाता है। लीज Alma से कहती है, क्या तुम्हें Darío के हमशक्ल के बारे में कोई जानकारी मिली? और लीज उसे बताती है, शायद उसे Darío ने होटल के पास फॉलो किया था। Alma कहती है कि उसने Darío के हमशक्ल को सिटी में देखा है, वो उसे फॉलो करते होटल भी गई थी, पर वहाँ इनिगो आ गया था, इसलिए उसे वहाँ से निकलना पड़ा और वो कोई जानकारी नहीं जुटा पाई। मोंटानिया एक अफसर से बात करती है कि उन्हें अब तक फ़ोन नहीं मिला, वो उसे ढूंढ रहे हैं।
उसी दौरान एक व्यक्ति आकर मोन्टानिया से कहता है, मेरे पास कत्ल की रात का कुछ फुटेज है, मैं प्रमोशनल वीडियोस बनाता हूँ। वो मोनिका को एक पेन ड्राइव देता है। मोनिका देखती है जूलिया टेरेस के किनारे पर खड़ी है और दूर से Alma की आवाज़ आ रही है। Darío जब घर में प्रवेश करता है वो उसे बताता है कि वो इनिगो के साथ जूलिया की बॉडी को दफनाने गया था। वो काफ़ी दुखी है। Alma उसे संभालती है। Darío कहता है, सच बताओ Alma, उस रात क्या हुआ था? Alma कहती है, जब मैं वहाँ पहुँची थी तब जूलिया कूद चुकी थी, मुझे नहीं पता ये उसने खुद किया या किसी और ने उसे धक्का दिया, पर हम दोनों इसमें गुनाहगार नहीं हैं। लीज लियो से मिलती है, वे शराब पीते हैं और सेक्स करते हैं। लीज लियो के पास एक डायरी छोड़कर चली जाती है। Esteban और मोनिका टेरेस का मुआयना करते हैं। मोनिका कहती है, एलिवेटर में दोनों का झगड़ा हुआ था, जूलिया काफ़ी ड्रंक थी पर Alma उससे काफ़ी दूर थी। Esteban कहता है, मैं Alma को बहुत पहले से जानता हूँ, वो खून नहीं कर सकती। Darío पुलिस को जूलिया का फ़ोन दे देता है। Alma जॉय से कॉल पे बात करती है। जॉय कहती है, मैं इस बात से दुखी हूँ कि आप एक मर्डर के साथ हो जिसने एक मासूम लड़की को मारा है, आपका करियर तबाह किया है, आपको इस हाल में छोड़ा है, आप मर्डर की रात कहाँ थी? Alma कहती है, Darío कातिल नहीं है और हम जल्द ही ये शहर छोड़ रहे हैं। Darío होटल के सामने खड़ा है, उसे जूलिया की आत्मा वहाँ दिखती है। Darío वहाँ से भागता है और Alma के पास आता है, कहता है, मेरे दिमाग में जूलिया घूम रही है। Alma उसे संभालती है। पुलिस Alma के घर में घुसती है। अफसर कहता है, Alma तुम्हारे खिलाफ अरेस्ट वारंट है, बाहर आओ। तब तक पीछे के दरवाजे से Darío और Alma भाग चुके होते हैं। पुलिस उनका पीछा करती है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं Darío बेहोश पड़ा है, पुलिस आके उसे उठाती है। लियो गुस्से में उस पर झपट पड़ता है और कहता है, Alma कहाँ है? कहानी फ्लैशबैक में जाती है जहां Alma और Darío एक गाड़ी चुराकर भाग रहे हैं। पुलिस को उनके भागने की सूचना मिलती है। लियो होटल में इनिगो से मिलता है और कहता है कि तुम Darío पर भरोसा मत करो, खून उसने किया है और वो Alma को फ्रेम कर रहा है। Esteban एक बंदे से गियर्स लेता है जैसे लॉन्ग रेंज माइक्रोफोन्स, गन्स आदि। Alma कार में Darío से कह रही है, मैं नहीं भागना चाहती, तुम मुझे अभी कार से उतारे हो। Darío उससे कहता है कि वो उस पर भरोसा रखे। Alma कहती है, भागने से तो मैं दोषी साबित हो जाऊंगी। Darío उससे पूछता है कि एक बार याद करो और मुझे बताओ अगर तुमने वहाँ कुछ अजीब होते हुए देखा हो। Alma कहती है, उस दिन नहीं, पर मैंने तुम्हारे हमशक्ल को देखा था तुम्हारे कमरे में जाते हुए, पर उस वक्त इनिगो आ गया था, इसलिए मैं उससे मिल नहीं पाई। Esteban के पास जॉय का फ़ोन आता है। जॉय कहती है कि Alma का फ़ोन नहीं लग रहा, वो मुझसे मिलने आने वाली थी, पर लगभग एक घंटे से ज़्यादा हो गया, वो नहीं आई। उससे जब आखिरी बार बात हुई थी तब वो काफ़ी वियर्ड साउंड कर रही थी। Esteban कहता है, तुम परेशान मत हो, मैं Alma का पता लगाता हूँ।
Esteban मोंटानिया से मिलने जाता है। मोंटानिया तब अपने ऑफिसर से बात कर रही होती है। वो Esteban से कहती है, तुम यहाँ क्यों हो? Esteban कहता है, जॉय की माँ खो गई है, वो काफ़ी परेशान है, इसलिए मैंने सोचा तुम्हें बता दूं। मोनिका कहती है, Alma मिसिंग है और तुम यहाँ अंधे और बहरे की तरह रिएक्ट कर रहे हो। अगर तुम्हारी इसमें कोई चाल है Esteban तो कसम से मैं तुम्हें जेल में डाल दूंगी। अब जाओ यहाँ से और मेरा टाइम ख़राब मत करो। मोंटानिया चली जाती है। उसके बाद Esteban वहाँ माइक्रोफोन फिट करता है और चला जाता है। लियो Esteban और इनिगो होटल के एंट्रेंस पे टकराते हैं। मोंटानिया इनिगो से कहती है, तुम्हें कोई अंदाज़ा है Darío कहाँ मिल सकता है? इनिगो और वे ये कंक्लूजन निकालते हैं कि हो ना हो Alma गॉर्सिया को ढूंढने गई होगी। मोनिका कहती है, तब तो हमें गॉर्सिया को ढूंढना होगा। मोनिका अपने अफसर से कहती है कि गॉर्सिया का पता करो और परिणाम ये निकलता है कि गॉर्सिया मिसिंग है, वो अपने घर पर नहीं है और उसने पुलिस की नौकरी छोड़ दी है। मोंटानिया कहती है, मुझे परवाह नहीं है, उसका पता लगाओ, उसके परिवार से पूछो। Alma Darío से कहती है, हम गॉर्सिया को कैसे ढूंढेंगे? Esteban जॉय से पूछता है, क्या कभी उसने Alma के मुंह से गॉर्सिया का नाम सुना है? जॉय कहती है, लेकिन माँ गॉर्सिया को क्यों तलाश रही है? एक वजह है। जॉय उसे बताता है कि उसने गॉर्सिया को एक सूटकेस दिया था जो लुसिंडा ने Alma को दिया था। उसमें Darío के बारे में सब कुछ है, उसका सारा अतीत, शायद Darío के हमशक्ल का राज भी हो सकता है। उसमें Alma की बेगुनाही के सबूत मिल जाएं, इसलिए वो गॉर्सिया को ढूंढने गई होगी। जब जॉय बाहर जाने लगती है, Esteban कहता है, तुम यहाँ से बाहर मत निकलो, पुलिस सब पे नज़र रखे है, तुम्हारा यहाँ से बाहर निकलना ख़तरे से भरपूर हो सकता है। जैसे ही मुझे Alma का पता चलेगा मैं तुम्हें बताऊंगा। करीना जब बाथरूम से बाहर आती है तो जॉय उसे बताती है कि माँ Darío के साथ भाग गई है, पता नहीं वो किस हाल में होगी। मोंटानिया को होटल का फुटेज मिलता है, वे टीम के साथ उसे देख रहे हैं। उन्हें लिफ्ट में Darío का हमशक्ल दिखता है। इनिगो कहता है, मैंने देखा था Alma Darío के कमरे में जा रही थी, पर मैंने उसे टोका और वो वापस लौट गई। मुझे नहीं पता था कि ये रूम में गया है। मोंटानिया पूछती है कि तुम्हें Alma का फ़ोन कब मिला? मोंटानिया कहती है, Darío गुनहगार नहीं है क्योंकि वो Alma को मर्डर केस में फ्रेम करके खुद नहीं भागता। इस कहानी में नया होल है और वो है नया Darío। Alma और Darío गॉर्सिया की माँ से मिलते हैं। वो उन्हें बताती है कि गॉर्सिया डेस्ली के केस पर काम कर रही थी और भी तमाम मासूम बच्चियों की हत्या पर उसने काफ़ी काम किया, पर उसने नौकरी छोड़ दी। उसका मानना था कि अगर वो बच्चियों को न्याय नहीं दिला सकती तो पुलिस में उसके होने का कोई फ़ायदा नहीं है और तब से वो गायब है, कहाँ गई है किसी को नहीं पता। Alma उससे सूटकेस के बारे में पूछती है। गॉर्सिया की माँ कहती है कि वो अपना सारा सामान मैक्सिको में एक प्रोसिक्यूटर के पास छोड़ गई है, शायद वहाँ हो। Darío एक व्यक्ति की गाड़ी ठीक करने में मदद करता है। जैसे ही वहाँ Alma आती है, वे दोनों वो गाड़ी लेकर भाग जाते हैं। Darío कुछ पल के लिए कार रोकता है। वहाँ Alma जॉय को फ़ोन करके कहती है कि वो उसकी चिंता ना करे और दूसरी बात कि उसकी माँ कातिल नहीं है। पुलिस जॉय के फ़ोन के माध्यम से इलाके को ट्रेस कर लेते हैं। Esteban भी ये सब सुन रहा है क्योंकि उसने जॉय और पुलिस स्टेशन दोनों जगह माइक्रोफोन लगाए थे। मोंटानिया कहती है कि चलो हम उन्हें पकड़ते हैं। कार में Darío कुछ पेपर्स देखता है और पूछता है ये उसके पास कैसे आए। Alma बताती है ये पेपर्स उसे लीज से मिले हैं। Darío Alma को बताता है कि लीज उसकी माँ है। Alma ये सुनकर दंग रह जाती है। ठीक उसी वक्त उसका सामना पुलिस से होता है। वे Darío का सर फोड़ देते हैं और Alma को ले जाते हैं। जब मोंटानिया घटनास्थल पर पहुंचती है, वे देखते हैं Darío बेहोश पड़ा है और Alma गायब है। Alma एक जगह बंधी बैठी है और वहाँ Esteban आता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं एक लड़का घर से निकलकर भाग रहा है और उसका बाप बंदूक लेकर उसके पीछे दौड़ रहा है। वो आदमी उसे कह रहा है, मैं तुझे मार दूंगा हरामी। Alma Esteban से कहती है, मुझे खोलो और जाने दो। Esteban कहता है, ये सब तुम्हारे बॉयफ्रेंड ने प्लान किया है, मैं बस तुम्हें उससे बचा रहा हूँ, ये लो पानी पियो और धैर्य रखो। Alma पानी का घूंट मुंह में लेती है और Esteban पर थूक देती है। Esteban कहता है, बदतमीजी मत करो, तुम्हारे पास मुझे सुनने के अलावा और कोई ऑप्शन नहीं है। Alma कहती है, मैं किसी धोखेबाज पर भरोसा नहीं कर सकती। Esteban गुस्से में कहता है, तुम हमेशा ही गलत लोगों पर भरोसा करती हो। Alma कहती है, मैंने जूलिया को छुआ भी नहीं है। Darío को पुलिस हिरासत में ले लेती है। लीज इनिगो से मिलती है और कहती है, बड़ी ही सुंदर बच्ची थी, मर गई बेचारी, मैं तुम्हें हक तो कर ही सकती हूँ और कुछ नहीं। इनिगो कहता है, मैं Darío के बारे में तुमसे कुछ बात करना चाहता हूँ, पर लीज नहीं रुकती, ये कहकर चली जाती है कि मैं कॉल करती हूँ, अभी कुछ अर्जेंट मीटिंग है। Alma दो फ्लैशेस को कंपेयर कर रही है। पहला जो लीज ने बताया कि वो Darío की लिटरेचर टीचर थी और उन दोनों का अफेयर था। दूसरा जब Darío ने उसे कहा कि लीज उसकी माँ है। हिरासत में मोंटानिया Darío से पूछताछ करती है। वो कहता है वो नहीं जानता Alma कहाँ है। पुलिस उसे ले गई और उसे बेहोश करके चली गई। मोंटानिया ने स्टेट पुलिस से पहले ही पूछ लिया, किसी ने उसे गिरफ्तार नहीं किया, पर Darío भी नहीं जानता कि वो कहाँ है और Darío इनोसेंट है, ये बातों में जाहिर होता है। वो कहता है ये सब किसी ने प्लान किया है। नतीजा निकलता है कि हो सकता है वो Darío का हमशक्ल हो। जॉय माओ से कहती है कि उसे Alma की फाइल पढ़नी है। माओ उसे अपने घर आने को कहता है। लियो जब मोंटानिया की बात में इंटरप्ट करता है तो मोंटानिया अपने ऑफिसर से कहती है, लियो को मेरे हेडक्वार्टर से बाहर फेंक दो, अब इसका दिमाग सड़ गया है और जबरन मुझे परेशान कर रहा है। Esteban डीएस के ऑफिस जाता है और मोंटानिया के बिहाफ में वहाँ से होटल का फुटेज ले आता है।
इनिगो से लियो कहता है, क्या तुम्हें Darío पर भरोसा है? इनिगो कहता है, हाँ है। लियो कहता है, मत करो, वो धोखेबाज है। लियो कहता है, क्यों? इसलिए क्योंकि तुम्हारी बीवी उस पर मरती है। लियो कहता है, मैं बचपन से Alma को जानता हूँ, वो खून नहीं कर सकती। इनिगो बताता है कि Darío की माँ लीज उससे मिलने आई थी। लीज शाम को पेरिस के लिए रवाना होने की तैयारी करती है। पुलिस Darío को फ्री कर देती है और इनिगो लियो से पूछता है कि क्या वो लीज को जानता है। लियो ना कहता है, पर उसके जेहन में आता है जब उसने लीज के साथ सेक्स किया था और वो एक डायरी उसके पास छोड़कर चली गई थी। इनिगो बताता है कि वो एक एक्ट्रेस है और उसने एल्बर्टो से शादी कर ली थी। लीज एक पेपर देखती है और उस पर कुछ लिखती है और चली जाती है। Esteban देखता है Alma बेहोश है, वो उसकी हथकड़ी खोलता है। Alma उसके पेनिस में घुटना मारकर वहाँ से भाग जाती है और वो लीज के घर के लिए टैक्सी पकड़ती है। Darío लीज के घर पहुँचता है और Darío के बचपन का एक फ्लैशबैक आता है जिसमें Darío का बर्थडे है और उसके पिता एक फ़ोन गिफ्ट करते हैं। Darío फिल्म मेकर बनना चाहता था, इसलिए वे कहते हैं अच्छे अच्छे वीडियो बनाओ और हमें दिखाओ। अगले सीन में Darío ने वीडियो बनाने के लिए कैमरा रख दिया है और वो लीज यानी अपनी माँ के साथ संभोग करता है। उसी दौरान उसका बाप अल्बर्टो आ जाता है। Darío भागता है, अल्बर्टो उसका पीछा करता है। गोली चलने की आवाज़ आती है, पर क्या होता है हमें ये आगे पता चलेगा। Darío पेपर पर लिखा वाक्य पढ़ता है, वो लीज से मिलने हवाई अड्डा जाता है। Alma लीज के घर में प्रवेश करती है, पर लीज वहाँ नहीं है। Alma को वहाँ टीवी पर Darío और लीज के सेक्स करने का दृश्य टीवी पर देखने को मिलता है। ये देखकर उसकी आंखों में आंसू आ जाते हैं। Darío लीज से मिला है, कहता है कहाँ जा रही हो तुम, ऐसे नहीं जा सकती, तुमने कुछ तो घोटाला किया है, वरना तुम मैक्सिको नहीं आती। क्या साजिश की है तुमने, बताओ मुझे। मोंटानिया के लगाए पुलिस वाले उन दोनों की फ़ोटो खींचकर मोंटानिया को भेजते हैं। मोंटानिया ऑर्डर देती है कि बस उन पर नज़र रखो। अगले ही पल दोनों वहां से निकल जाते हैं, यानी पुलिस वालों की नज़र से गायब हो जाते हैं। पीछे से कोई आकर Alma की कनपटी पर बंदूक रख देता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं एक बच्चा खेल रहा है, पुलिस तहकीकात कर रही है। Alma की कनपटी पर जिसने बंदूक रखी थी वो Esteban था। क्या तुम लीज को जानती हो? Esteban ने Alma से पूछा। अगर नहीं तो उसके अपार्टमेंट में क्या कर रही हो? क्या तुम्हें लगता है मुझे सच नहीं बताओगी? Darío और लीज बाथरूम में जाते हैं। लीज से बार बार Darío एक ही सवाल करता है, Alma कहाँ है? और लीज एक ही जवाब देती है, उसे नहीं पता। लीज Darío के करीब आने से एक्साइटेड हो जाती है, लेकिन किसी के आने की आहट आती है और Darío उसे रोक देता है। वे वहाँ से निकल कर जाते हैं। Alma Esteban को लीज की कहानी सुनाती है और बताती है कि लीज उसकी स्टेप मदर है और एल्बर्ट की विधवा है। Esteban घर में देखता है, उसे कुछ दवाई मिलती है जो 40 प्लस वुमेन्स के हार्मोन्स में इजाफा करती है।
Alma कहती है, हो सकता है Darío का हमशक्ल हो। Alma का फ्लैशबैक आता है जिसमें वो Esteban को बता रही थी कि Darío अंतानियो का बेटा है। अंतानियो की मौत के बाद लीज और अल्बर्टो ने उसे एडॉप्ट कर लिया था। उसी दौरान लीज के दरवाजे पर खड़ा लियो उसे आवाज़ लगाता है, पर कोई रिस्पॉन्स ना आने पर वापस चला जाता है। माओ के घर जॉय पहुंचती है। जॉय उसे किताब की एक कॉपी देती है। Esteban Alma से कहता है, तुम ये हम शक्ल वाली कहानी बंद करो, अभी मुझे सोने दो, हम कल चर्चा करेंगे। Esteban दो बिस्तर लगाता है और Alma से कहता है, तुम्हारा सौभाग्य नहीं है कि तुम मेरे साथ सो। Alma उसे मिडिल फिंगर दिखाती है। Darío और लीज वापस घर आते हैं। लीज एक्साइटेड हो जाती है, पर Darío कहता है, मुझे तुम्हारे साथ कुछ नहीं करना है, बस ये बताओ Alma कहाँ है। लियो लीज के साथ बिताए पलों को याद कर रहा है और उन्हें एनालाइज करने की कोशिश करता है। सुबह Alma की नींद खुलती है। वो देखती है Esteban प्रार्थना कर रहा है। उसके बाद वो Alma को छोड़कर चला जाता है। उसे सतर्क करता है कि ये जगह सेफ है, बाहर मत निकलना, बाहर खतरा है। पुलिस अब भी तहकीकात में लगी है। मोंटानिया इनिगो को बुलाती है। लीज और Darío का फोटो दिखाकर पूछती है, क्या है ये? तब इनिगो बताता है कि लीज Darío की स्टेप मदर है। सुबह लीज Darío से कहती है कि एक सीडी मिसिंग है जिसमें तुम्हारे और मेरे बचपन वाला वीडियो था। Darío उसकी बकवास नहीं सुनता और वहाँ से चला जाता है। Esteban होटल के रूम पर जाता है और समझने की कोशिश करता है कि ड्रोन शॉट में जो ब्लू लाइट थी असल में उसका क्या चक्कर है, मगर उसके कुछ पल्ले नहीं पड़ता। Darío को रोड पे चलते हुए Alma मिलती है। वो उससे बात करने जाता है। Alma गुस्से में उसे चांटा मारती है, कहती है, मैंने लीज के साथ तुम्हारा वीडियो देखा। Darío सिचुएशन समझ जाता है, कहता है वो बचपन का वीडियो है और लीज मेरी स्टेप मदर है, ये बहुत पुरानी बात है, प्लीज़ इसे इग्नोर करो। ठीक उसी वक्त पुलिस आकर Alma को गिरफ्तार कर लेती है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं लीज का पति बेड पर लेटा है, उसकी अवस्था ठीक नहीं है। लीज ने उसे स्ट्रॉन्ग सेडेटिव पिल्स भी दिए हैं ताकि वो चैन से सो सके। डॉक्टर उसकी देखभाल की सलाह देते हैं। लीज कहती है कि वो खुद उनकी देखभाल करेगी, उसे किसी नर्स की आवश्यकता नहीं है। फ्लैशबैक में हम देखते हैं एल्बर्टो पिस्तौल लेकर Darío के पीछे भाग रहा है। Darío गिर जाता है। एल्बर्टो उस पर बंदूक तान देता है। ठीक उसी दौरान एल्बर्टो को कहीं से गोली आकर लगती है और वो रोड पर गिर जाता है। उसे किसने शूट किया था अभी ये उजागर नहीं होता। तभी वहाँ Darío आता है। लीज उसे डॉक्टर से इंट्रोड्यूस करती है। Darío कहता है कि एल्बर्टो उसके पिता नहीं है और वहाँ से चला जाता है। लीज लियो से कहती है, मैंने Darío के चाचा से शादी की थी, ना कि उसके पिता से, और मैंने कभी उसे अपना बेटा नहीं माना है। लियो कहता है कि उसने तुम्हें यहाँ क्यों बंद किया था। लीज बताती है कि वो दिमागी रूप से सनकी है, एक साइकोपैथ है। Darío Alma को समझाने की कोशिश कर रहा है कि लीज उसकी माँ नहीं है और उसके साथ उसका रिश्ता बहुत पुरानी बात है, पर Alma कुछ नहीं सुनती और Darío से कहती है कि वो उससे दूर रहे। तभी वहाँ पुलिस आ जाती है और वो Alma को ले जाने लगती है और Alma भी जाने को तैयार हो जाती है। लीज के घर से उस वक्त लियो निकलता है, पुलिस से कहता है कि तुम्हारे पास Alma को ले जाने के लिए वारंट है, तुम उसे नहीं ले जा सकते। तभी लीज भी बाहर आती है। Alma लियो से पूछती है कि वे दोनों क्या गुल खिला रहे थे। मोंटानिया को जब हाल पता चलता है तो वो ऑर्डर देती है कि सबको ले आओ, सबसे पूछताछ करते हैं कि असली माजरा क्या है, सब एक जगह कैसे इकट्ठे हैं। ये सवाल मोनिका के मन में आता है। Esteban अपने घर में बैठा बैठा सब सुन रहा है और ऐसा करने के लिए Alma को कोसता है। Esteban एक अफसर से मिलता है और कुछ सबूत मांगता है ताकि केस को गहराई से जान सके, पर उनके पास नहीं है, इसलिए वे दूसरे अफसर का नंबर Esteban को देते हैं। करीना जॉय से पूछती है कि उसके पास जूलिया की मौत से जुड़े रिकॉर्ड कैसे आए। जॉय झूठ बोलती है कि Esteban ने ये सब लाकर उसे दिया है। वो ये छुपाती है कि माओ से उसने ये सब लिया है। मोनिका Alma को इंटेरोगेट करती है और ये जाहिर होता है कि वो कसूरवार नहीं है। लियो सारे आरोप Darío पर लगाता है, कहता है कि ये सब उसी की साजिश है। लीज भी कहती है कि Darío साइकोपैथ है, वो कुछ भी कर सकता है। Darío कहता है वो निर्दोष है और Alma भी। मोंटानिया सबको छोड़ देती है क्योंकि सच्चाई कुछ और है, असल में Alma कसूरवार नहीं है। Esteban रास्ते में जॉयस से टकराता है और कहता है बहुत समय से मैं तुमसे मिल नहीं पाया, पर फिलहाल मुझे तुम्हारी गाड़ी चाहिए, और वो चला जाता है। ये सुनकर करीना रूठ जाती है। वो कहती है तुम रात में माओ के साथ थी और तुमने मुझसे झूठ बोला। इनिगो कुछ पेपर्स और फोटोज़ को आग लगाता है और डस्टबिन में डाल देता है। मोनिका गुस्से में नोटिस बोर्ड का सारा प्लान फाड़ देती है क्योंकि सब गलत है, Alma कसूरवार नहीं है, इसका अंदाज़ा उसे हो जाता है। तभी एक अफसर आता है जिससे मोंटानिया फिर से रिकॉर्डिंग मंगाती है और कॉल रिकॉर्ड्स भी, और उसे बताती है कि Alma ने उसे सिर्फ एक बार कॉल किया था। हमने एजेंसी से जो रिपोर्ट मांगे हैं उसमें एक नया नंबर था जिससे बार बार कॉल और मैसेज आए हैं। फ़ोन जब वापस रखा गया है तब सारी कॉल हिस्ट्री डिलीट करके रखे गए हैं। तब उस नंबर की सारी कॉल हिस्ट्री डिलीट कर दी गई थी। कोई है जो ये प्लान कर रहा है और अब तक हमें चूतिया बना रहा है। वो अफसर से कहती है इन सब के नाम का वारंट निकलवाओ, कोई भी शहर ना छोड़ पाए जब तक केस सॉल्व नहीं हो जाता।
Darío Alma से मिलने आता है। वो कहता है कि मेरे घर से निकल जाओ और हमारा अब कोई वास्ता नहीं है। वो Alma के साथ सेक्स करने की कोशिश करता है, गिड़गिड़ाता है, पर Alma नहीं सुनती और उसे घर से निकाल देती है। लियो उसके बाद घर आता है। वो Alma से कहता है, तुम पर गहरी निगरानी रखी जा रही है, मैं तुम्हारे साथ हूँ, तुम अब Darío से मत मिलना। और वो कहता है कि मैं अब भी तुम्हें चाहता हूँ और चाहता हूँ कि फिर से हम एक हो जाएं। Alma लियो को भी घर से भगा देती है। जॉय Esteban से कहती है, आप जो भी कर रहे हैं बस सोच समझ कर करें। Esteban कहता है, मैं Alma के भले के लिए ये सब कर रहा हूँ। जॉय कहती है, मैंने आपसे कोई एक्सप्लेनेशन नहीं मांगा, बस ये कह रही हूँ कि आप जो भी कर रहे हैं वो आपको पता हो, वो Esteban को पता हो। माओ जॉय को खोजते हुए आता है, पर उसे घर पर करीना मिलती है। वो उसे बताती है कि जॉय Esteban के साथ है, शायद आज ना लौटे। और दूसरी बात ये कि जॉय और करीना रिलेशनशिप में है, इसलिए माओ अपनी शक्ल लेके दोबारा यहाँ ना आए। मोंटानिया फुटेज को एक बार फिर से देखती है और देखती है कि फुटेज में सिर्फ Alma की आवाज़ है, यानी किसी ने सिक्योरिटी कैमरास के फुटेज पर Alma की आवाज़ को इम्पोज करके पुलिस को चूतिया बना दिया है। Alma अपनी थेरेपिस्ट से बात करती है और कहती है कि वो उसे पर्सनली मिलना चाहती है। उसी दौरान दरवाजे पर कोई आता है। वो थेरेपिस्ट को लाइन पर रहने के लिए कहती है और दरवाज़ा खोलती है। Darío का हमशक्ल घर में घुसते ही Alma की गर्दन दबोच लेता है और उसे बेहोश कर देता है। इस दृश्य से ऐसा प्रतीत होता है कि Darío का कोई और हमशक्ल नहीं है, वो सच में साइकोपैथ है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं Darío का पिता बेड पर पड़ा हुआ है और Darío से पूछ रहा है कि क्या मुझ पर गोली लीज ने चलाई थी। Darío कहता है, मैं नहीं जानता। उसका पिता कहता है, तुम नहीं जानते, लीज बहुत ख़तरनाक औरत है, उसने मुझे तबाह कर दिया। वो जिस भी आदमी के साथ रहती है उसे तबाह कर सकती है। वो Darío को एक नोट लिखने को कहता है और कहता है इसे इनिगो को दे देना। तभी वहाँ लीज आ जाती है। Darío पेपर छुपा लेता है। Alma मोनिका के सामने बैठी है। वहाँ Esteban और एक अफसर भी है। Alma कहती है, मैंने उसे गौर से देखा था, वो Darío से अलग था, बहुत एग्रेसिव था, आते ही उसने मुझ पर हमला कर दिया। ये वही था Darío का हम शक्ल। उसके हाथ पर ग्लव्स भी थे। जाहिर है पुलिस को सबूत के तौर पर कुछ भी नहीं मिल सकता। मोंटानिया कहती है, Darío ने वापस उसी होटल में चेक इन कर लिया, इसका क्या कारण हो सकता है। लीज इनिगो के साथ बात कर रही है, तभी उसे फ़ोन आता है। लीज काट देती है और उसे बताती है कि ये उसके मेडिकेशन ग्रुप से है जहां उसकी मुलाकात Alma से हुई थी। इनिगो जाने से पहले गोडू का जिक्र करता है और पूछता है, क्या ये सब Darío के ट्रस्ट से संबंधित है। लीज कहता है, ये सब अब मैटर नहीं करता, पर हाँ, हमें अतीत में इसके कुछ सुराख मिल सकते हैं। जब इनिगो चला जाता है, लीज उसी नंबर पर फ़ोन करती है और कहती है, मैंने तुम्हें कहा था मुझे इस नंबर पर फ़ोन मत करना।
Esteban Alma से कहता है, मैं और मोंटानिया काफ़ी समय से इस केस पर काम कर रहे हैं और वो एल्मा से कहता है, तुम फिक्र मत करो, उसे उतना ही पता चलेगा जितना उसे ज़रूरत है। एल्मा की बेटी जॉय आती है, एल्मा उसे गले लगा लेती है। जॉय कहती है, मुझे तो भरोसा ही नहीं था कि मैं फिर से आपको देखूंगी। एल्मा एक डरावना सपना देखती है। जॉय कहती है, सब ठीक हो जाएगा, परेशान मत हो। जॉय खाना खाते वक्त एल्मा को बताती है कि जूलिया ने बेंजोडाइजेपिन नहीं ली थी, जबकि कोई उसे उसका हाई डोज दे रहा था ताकि वो डिप्रेशन में जा सके। तभी उनके घर थेरेपिस्ट आ जाती है। एल्मा उसे हग करती है। ऑफिसर मोंटानिया से कहता है कि मैंने खुद चेक किया, एलिवेटर से निकलकर वो सीधा अपने कमरे में गया था। Esteban एक थिएटर में बैठा भगवान से प्रार्थना करता है कि प्लीज़ इस सब से हमारी रक्षा करो, मुझे सही डिसीजन लेने में मदद करो। Darío आकर कहता है, क्या भगवान सच में तुम्हारी मदद कर पाएगा? Darío कहता है, तुम्हें हैरिस और लॉसन याद है? तुम वो सब छोड़ो और उसका पता लगाओ जो मेरा हमशक्ल है। Esteban कहता है, तू फिर से मुझे मैनिपुलेट करेगा और मैं हो जाऊंगा, तुझे ऐसा क्यों लगता है? Darío कहता है, तुम मेरे अतीत के बारे में मुझसे ज़्यादा जानते हो और तुमने ही मुझे अपने हमशक्ल के बारे में बताया था और मुझे इन्वॉल्व किया था क्योंकि मैं 200 मिलियन डॉलर कलेक्ट नहीं कर पाया था। Esteban, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए ताकि मैं उस चूतिए को ढूंढ सकूं। Esteban कहता है, तुम हमेशा एल्मा के प्यार में रहे हो, है ना? तुम्हें पता है एल्मा की थेरेपिस्ट उसे डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर के बारे में बताती है, जिसे मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर भी कहा जाता है। यानी Darío ने अपनी एक दूसरी सीरत तैयार कर ली है जिसे वो अपना हमशक्ल का रूप दे रहा है। एल्मा Esteban से कॉल पर पूछती है, और सूटकेस का कुछ पता चला? लियो इनिगो से कहता है, तुम Darío पर भरोसा मत करो, वो उल्टी खोपड़ी का आदमी है और एक नंबर का हरामी है, सारा खेल उसका रचा हुआ है। इनिगो कहता है, कैसे ना भरोसा करूं जबकि मैंने अपनी आंखों से उसके हमशक्ल को देखा है। इनिगो बताता है कि Esteban भी मोनिका के साथ इस केस पर काम कर रहा है और Darío फिर से उसी होटल में रहने आ गया है। Esteban एल्मा और मोनिका को लुसिंडा द्वारा दिया गया बैग मिल जाता है और उन्हें उसमें एक तस्वीर हाथ लगती है जिसमें लुसिंडा दो हमशक्ल बच्चों के साथ है। जॉय माओ से मिलने जाती है। माओ कहता है, अरे तुमने बताया नहीं करीना के साथ तुम्हारा चक्कर है। जॉय कहती है, छोड़ो उसे। लियो लीज के घर जाता है। लीज कहती है, मेरी मदद करो, अब सिर्फ तुम ही हो जो मेरी मदद कर सकती हो क्योंकि Darío मुझे बर्बाद करने में लगा है। पहले वो एल्मा के पीछे पड़ा था, उसे फंसा रहा था और अब मुझे। लियो कहता है, अगर तुम्हें किसी को सेड्यूस करना चाहिए तो वो है एल्मा, Esteban या मोनिका, क्योंकि वो तीनों इस केस पर काम कर रहे हैं और वो ही तुम्हारा कोई सॉल्यूशन निकाल सकते हैं, इसलिए तुम उनमें से किसी को जाकर सेड्यूस करो, मुझे नहीं।
एक फ्लैशबैक आता है जहां Darío इनिगो के घर उसके स्टेप फादर की चिट्ठी देने आया है। Esteban और मोनिका होटल के स्टाफ के एक बंदे को बुलाते हैं और उससे सवाल करते हैं। वे उसे एक वीडियो दिखाकर कुछ जानने की कोशिश करते हैं, पर वो कुछ नहीं बताता। मोनिका उसे भेज देती है, कहती है ज़रूरत होगी तो फिर आवाज़ देंगे। उसके जाने के बाद Esteban से कहती है ये हरामी कुछ छुपा रहा है। इनिगो और Darío घर पर मिलते हैं। तुमने पहले से उसका घर देखा था, तुम नोट देने भी आए थे ताकि तुम अपने हमशक्ल की मदद कर सको। तुमने जूलिया को भी इसी चक्कर में सेड्यूस किया, तुम जूलिया का इस्तेमाल कर रहे थे। Darío कहता है अगर मैंने किसी लड़की से सच में प्यार किया है तो वो जूलिया ही है। Alma लीज से कहती है अपनी मनगढ़ंत कहानी मत सुनाओ और सच बताओ कि क्या तुम्हें Darío की ट्रस्ट के बारे में कोई अंदाज़ा है और क्या तुम्हें पता है कि हैरिस और लॉसन के सिग्नेचर का क्या माजरा है। Darío की बायोलॉजिकल फैमिली के बारे में हमें कहाँ से पता लग सकता है। Alma और Esteban गहराई से लीज को ऑब्जर्व करने की कोशिश करते हैं। मोनिका और ऑफिसर सारे सबूत बारीकी से देखते हैं और कहते हैं पार्टी के सारे फ़ोटोज़ भी एडिटेड हैं। फ़ोटो में पीछे बैठी एक औरत उन्हें नज़र आती है जो कोई और नहीं लीज है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि गोर्डो इनिगो से मिलने आया है। वे बातचीत करते हैं पर Darío को समझ नहीं आ रहा है ये सब क्या हो रहा है। इनिगो उसे बताता है कि एल्बर्टो चाहता था कि मैं एल्बर्टो से बात करूं, मैं भी वही पहेली सुलझाने की कोशिश कर रहा हूं। लीज Alma से कहती है मेरे पास एल्बर्टो के कुछ डॉक्यूमेंट हैं, शायद वे तुम्हारे काम आ सकें, तुम मेरे घर आकर मुझसे ले लेना। मुझे पता है तुम मुझ पर शक कर रही हो, पर यह शक वैसा ही है जैसे मुझसे पहले तुम पर था। हम दोनों Darío को जानते हैं, वो कुछ भी कर सकता है। उसके बाद लीज वहाँ से चली जाती है। Esteban कहता है वो लाइट लीज की सिगरेट की थी, यानी लीज उस वक्त घटनास्थल पर मौजूद थी। मोनिका वहाँ आती है। Alma उसे बताती है कि लीज कत्ल की रात टेरेस पे थी। लीज के बचपन के कुछ फ्लैशेज आते हैं जिसमें वो Darío से कहती है तुम नहीं जानते एल्बर्टो कितना ख़तरनाक है, जिस तरह उसने मुझे तबाह किया ठीक वैसे ही वो तुम्हें भी तबाह कर देगा। हाँ, जल्द ही हम यहाँ से पेरिस के लिए चलेंगे, एक नई ज़िंदगी शुरू करेंगे, इस सबसे, इस झमेले से दूर रहेंगे। इनिगो Darío से पूछता है क्या लीज इस काबिल हो गई है कि वो कत्ल कर सके। Darío का मानना है कि लीज कुछ भी कर सकती है, वो एकदम पागल औरत है। Alma Esteban से कहती है हम जानते हैं लीज बैचलर पार्टी में थी और तुम्हारे पास उसकी टैबलेट भी है। Esteban कहता है ये सब काफ़ी नहीं है, इसके बिला पर हम उसका अरेस्ट वारंट नहीं निकाल सकते। Alma Esteban से कहती है हम जानते हैं लीज बैचलर पार्टी में थी और तुम्हारे पास उसकी टैबलेट भी है। Esteban कहता है ये सब काफ़ी नहीं है, इसके बिला पर हम उसका अरेस्ट वारंट नहीं निकाल सकते। Alma कहती है पर उसने जूलिया को बेंजोडाइफिन दी थी, उसकी बॉडी से ये मिली भी है। लीज ने ही उसे मैसेज किया था मिलने के लिए। Esteban कहता है, पर जूलिया ने तुम्हें क्यों कॉल किया था? Alma कहती है, Darío को भी उस वक्त जूलिया का कॉल आया था, इसलिए Darío वहाँ पहुँचा था, जिससे लीज का प्लान चौपट हो गया था। तब उसने नया प्लान बनाया होगा और Darío पर पीछे से हमला किया होगा, जिससे वो बेहोश हो गया होगा और बाद में उसने जूलिया को धक्का दिया होगा। Esteban कहता है, Darío इतना कमज़ोर नहीं है कि लीज उस पर हमला कर सके और उसे बेहोश कर सके, इस बात में कोई दम नहीं है। Alma कहती है, हो सकता है इसके पीछे वो बंदा हो जो Darío की तरह दिखता है। Esteban कहता है, Alma मुझ पर भरोसा करो, ऐसा कोई बंदा नहीं है। ऑफिसर मोनिका को बताते हैं कि जूलिया के पास जो फ़ोन था वो किसी साधारण दुकान से लिया गया था। ये थोड़ी अचरज भरी बात है जो कि लीज के अपार्टमेंट के पास है। एक फ्लैशबैक में हमें पता चलता है कि लीज Darío को खोजते हुए घर में आई है पेरिस की टिकट लेकर, लेकिन Darío लीज का पैसा लेकर गायब हो चुका है। इनिगो अफसर को बताता है कि उसने अपने ट्रस्ट का सारा पैसा न्यूयॉर्क में ही निकाल लिया था। जब उसने मुझे वो वीडियो दिखाई तब मुझे पता चला कि उसका अकाउंट वहाँ था। इस अकाउंट के बारे में मुझे उससे पहले जानकारी नहीं थी। मोंटानिया कहती है, मैंने पहली बार सुना है कि लुसिंडा के जुड़वा बेटी थे, उसने कभी इस बात का जिक्र नहीं किया। Esteban Alma से कहता है कि फ़ोटो बचपन की है और बचपन में सारे बच्चे एक जैसे दिखते हैं, तो इसमें अचरज वाली कोई बात नहीं है। Alma कहती है, पर मैंने उसके हम शक्ल को अपनी आंखों से देखा है। Esteban कहता है, पर ये एक मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर का केस भी हो सकता है। Alma कहती है, क्या तुमने अब तक कोई ऐसा व्यक्ति देखा है? इनिगो कहता है, मुझे नहीं पता Darío का ट्विन ब्रदर मेरी बेटी को क्यों मारना चाहता है, जूलिया का इस सबसे क्या लेना है। मोंटानिया कहती है, मैंने कभी नहीं सुना कि औरत पैसे के लिए मारी गई हो, सारे कारण ज़्यादातर दूसरे ही रहते हैं जिसमें लव, सेक्स, जिद, passion इत्यादि शामिल है। Darío Alma से मिलने आता है, Esteban छुप जाता है। Darío सूटकेस के बारे में पूछता है और Alma को ये जताने की कोशिश करता है कि मेरा हमशक्ल है और कहता है, तुम मेरे साथ इस सब से दूर चलो Alma. इंस्पेक्टर आता है, वो Darío को घर से निकाल देता है। Darío उस जगह जाकर बैठता है जहां लियो और इनिगो बैठे हैं। लियो उसकी वाट लगाना चाहता है और इनिगो उसे रोक लेता है। थेरेपिस्ट से Alma कहती है कि मैं अब तक Darío को दिमाग से निकाल नहीं पा रही हूँ। कल अगर Esteban ना होता तो मुलाकात सेक्स पर ही ख़त्म होती। थेरेपिस्ट कहती है, अपनी आज़ादी को रिकवर करो। जॉय और करीना का फाइनली ब्रेकअप हो जाता है क्योंकि वो माओ के साथ सो के आई है। Esteban और Alma कार में बैठे हैं, उसकी नज़र लीज पे पड़ती है। पीछे से Darío का हमशक्ल आता है, वो लीज पर हमला करता है। तभी वहाँ मोंटानिया आ जाती है, कहती है, Darío खुद को पुलिस के हवाले कर दो। Darío का हमशक्ल मोंटानिया पर हमला करता है और Esteban Darío को गोली मार देता है, पर Darío भाग जाता है। Alma कुछ देर बाद Darío के कमरे में घुसती है और उससे कहती है, कपड़े उतारो। वो देखती है उसकी पीठ पर गोली का निशान नहीं है। Darío उससे पूछता है कि वो क्या वेरीफाई कर रही है।
वो Esteban के Darío के हमशक्ल को शूट करने की कहानी बताती है। Darío कहता है, तुम्हें अब भी मुझ पर शक है, अब बहुत हो गया तुम्हारा, निकल जाओ मेरे कमरे से। वो Alma को अपने कमरे से निकाल देता है। एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि लीज जूलिया को पार्टी के लिए तैयार कर रही है। वो उसे अपनी माँ के बारे में बताती है। पुलिस लीज को गिरफ्तार करके ले जाती है। जेल में लीज का फ्रेंच लॉयर आता है। मोंटानिया कहती है, जब तक लीज हमें नहीं बताएगी कि उसके पास जूलिया का फ़ोन कैसे आया, हम उसे नहीं छोड़ेंगे, क्योंकि आखिरी मैसेज इसके फ़ोन से गया था। Alma जॉय को बताती है कि पुलिस ने लीज को गिरफ्तार कर लिया है क्योंकि उसके पास कुछ फ़ोटोज़ और फ़ोन कॉल्स के डिटेल्स मिले हैं जो ये साबित करते हैं कि पार्टी से पहले वो जूलिया से मिली थी और उसने उसे कॉल करके टेरेस पे बुलाया था। और ये भी साबित होता है कि उसने ये प्लान किया था ताकि मैं और Darío इसमें फंस सकें। मोंटानिया बताती है कि जो पैसे हैरिस और लॉटसन ने अकाउंट में जमा किए थे उसे बिटकॉइन में तब्दील कर दिया गया है, इसलिए उसको ट्रेस कर पाना मुश्किल काम है। इनिगो लियो को बताता है कि एक बार लीज ने उसे डिनर पे इनवाइट किया था, हमने सेक्स किया और एल्बर्टो ने इसका वीडियो रिकॉर्ड कर लिया। उसे अपनी बीवी को किसी और के साथ सेक्स करते देखना अच्छा लगता था। एक दो महीने बाद एल्बर्टो ने लीज की नंगी तस्वीरें मुझे भेजी थी और मुझे प्रेशराइज भी किया था। इसके बाद मैं अपनी बेटी के साथ कैलिफोर्निया चला गया था। मोंटानियो का एक फ्लैशबैक आता है जिसमें एक लड़के ने उसका रेप किया था, उसे वो गोली मारती है। उस वक्त Esteban भी वहाँ मौजूद था। मोंटानिया लीज से कहती है, तुमने अब तक जो भी पुलिस को बताया वो सब कुछ झूठ ही रहा है। जूलिया को जिस अननोन नंबर से मैसेज आए थे वो तुम्हारा था, तुमने पार्टी के लिए उसे तैयार किया था, तुम्हारा Darío से क्या रिश्ता है? लीज कहती है, वो मेरे हस्बैंड का भतीजा है। मोंटानिया उसी वक्त इंटेरोगेशन में Darío को बुलाती है और कहती है, लीज ने अपने हस्बैंड को तुम्हारे साथ चीट किया था। Darío कहता है, एल्बर्टो कभी-कभी हमारा वीडियोस भी बनाता था और लीज ने मुझे फंसाया था ये सब करने के लिए, मैं उस वक्त अंडर 18 था। Esteban एक शख्स को गिरफ्त में लेता है जिसने दावा किया कि उसके पास इस केस से जुड़े कुछ सबूत हैं। Alma काम करने वाली बाई के दरवाज़ा खोलने के साथ ही Darío के रूम में घुस जाती है और वहाँ Darío की जैकेट तलाश करने लगती है जो उसके हमशक्ल ने पहनी थी। उसी दौरान वहाँ Darío आ जाता है। वो Alma से कहता है, तुम मेरे कमरे में कैसे आई, हम तो पार्क में मिलने वाले थे। वो पुराने गिले शिकवे पर समझौता करते हैं। Alma अलग हो जाती है और कहती है, तुम्हारा कोई हमशक्ल नहीं है, तुम एक ही हो, ये सब तुम्हारा किया हुआ है, दूर हटो मुझसे।
एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि Darío अपना फेस मेकअप के ज़रिए अपने हम शक्ल की तरह बदल रहा है। वो Alma को बताता है कि ये सब मैंने अपना पैसा पाने के लिए किया है। Alma कहती है, मैंने तुम्हारा फ़ोटो तुम्हारी माँ के सूटकेस में देखा था, ट्विंस वाला। Darío कहता है कि उसने ही वो फ़ोटो सूटकेस में रखा था। Alma पूछती है, क्या तुमने जूलिया को मारा है? इस सवाल पर Darío कहता है, मैं खूनी नहीं हूँ। Esteban लीज से कहता है, ये सब तुम्हारी साजिश थी, तुमने होटल वाले लड़के के साथ मिलकर ये सब प्लान किया। Alma और Darío को लॉन्ड्री वाला वीडियो भी तुमने उसी से लिया था। लीज कहती है, Alma को बुलाओ, मैं सारा सच उसे ही बताऊंगी। Darío Alma को बताता है कि Esteban तो उसे मार ही डालता अगर उसने बुलेट प्रूफ जैकेट नहीं पहनी होती। Darío कहता है, हम यहाँ से कहीं दूर चलेंगे दोनों और एक नई ज़िंदगी की शुरुआत करेंगे। लीज Alma को बताती है, मैं उस रात वहाँ पर थी, मैंने जूलिया को तैयार किया था और पार्टी में भी थी। उसे मैसेज भी मैंने ही किया था ताकि मैं उसे मैनिपुलेट कर सकूं। तुम्हारा और Darío का सेक्स वीडियो मैंने उसे भेजा ताकि वो जलन महसूस कर सके जो मैं कर रही थी। मैंने ही उसे वहाँ बुलाया था और उससे मिलने भी गई थी, पर वहाँ Darío आ गया था और मैं पीछे छुप गई थी, दिखाई नहीं दे रहा था, मैं बस उसकी आवाज़ सुन पा रही थी। वहाँ मैंने अपनी सिगरेट जलाई थी। वहाँ उन दोनों की बहस हुई और काफ़ी देर गहरा सन्नाटा रहा। फिर वहाँ तुम आ गई। मैं तुमसे भी जलती हूँ क्योंकि Darío तुम्हें चाहता है, इसलिए मैंने अपने प्लान में फेरबदल कर लिया ताकि तुम्हें और Darío को सज़ा मिल सके। ये तुम्हारी और Darío की कहानी नहीं है Alma, लीज और Darío की कहानी है। हम पेरिस जाने वाले थे पर वो मेरे गहने और पैसे लेकर भाग गया। वो मेरी ज़िंदगी का सबसे कठिन क्षण था। मैं Darío के बच्चे की माँ बनने वाली थी। उसने मुझे धोखा दिया जब मुझे उसकी सबसे ज़्यादा ज़रूरत थी। मुझे बदला लेना था, इसलिए मैंने तुम्हें खोजा थेरेपी ग्रुप में ताकि तुम्हारा इस्तेमाल कर सकूं और तुम्हारी ज़िंदगी तबाह कर सकूं, क्योंकि Darío तुम्हें बहुत चाहता है। Darío को जो भी औरत प्यार करती है उसकी ज़िंदगी तबाह होना तय है। Alma मोंटानिया को कॉल करके कहती है, मुझे तुम्हारी मदद चाहिए, Darío ने जूलिया का कत्ल किया है। इसके बाद Alma, लियो, जॉय, Esteban सबको मदद के लिए कॉल करती है। Darío जब टेरेस पे जाता है, Esteban सामने वाली बिल्डिंग में सेम फ्लोर पे खड़ा होकर उसे कॉल करता है, आवाज़ में फ़िल्टर लगाकर ताकि Darío उसे पहचान न सके। वो कहता है, मर्डर की रात मैं यहीं था, मैंने सब देखा है और मेरे पास रिकॉर्ड वीडियो भी है। इस सब की कितनी कीमत दोगे? मोंटानिया इनिगो और फाइनेंशियल एक्सपर्ट के साथ मिलकर Darío के अकाउंट पे काम करना शुरू करते हैं। Darío कैब बुलाता है और किसी को लगेज पैक करने के लिए कॉल करता है। उसी वक्त उसे कॉल आता है कि बैंक का सारा पैसा ट्रांसफ़र हो गया है। जैसे ही वो अपना लैपटॉप खोलता है, लियो उस पर हमला बोल देता है, कहता है, साले तूने और Esteban ने मिलकर ये सब प्लान किया है, जूलिया को मारा है तूने। होटल स्टाफ लियो को संभालता है और Darío वहाँ से बाहर आ जाता है। Darío सामने वाली बिल्डिंग में जाकर Esteban को पुकारता है, पर Alma सामने आ जाती है।
Alma कहती है, मुझे पता है तुमने जूलिया को मारा है। उसने तुम्हें अपनी माँ के बारे में बताया था, अपनी डिज़ायर बताई थी और अपना इल्यूज़न भी। उसने ड्रग्स लिए थे, वो काफ़ी वीक थी। उसने तुम्हें लॉन्ड्री में हमारे बीच हुआ सेक्स वीडियो दिखाया। वो बहुत जेलस थी, इसलिए उसने मुझे कॉल किया। वहाँ तुम्हारे बीच झगड़ा हुआ, उसने तुम्हें मना किया छूने से। वो गुस्से में बोलती गई। उसी दौरान उसने तुम्हारी कलाई नोची और उसका नाखून टूट गया। तुम्हें किसी ने नहीं छुआ, न किसी ने पीछे से मारा। तुम एक जानवर में तब्दील हो चुके थे जिसे अपने शिकार को मारना है। जूलिया बेहोश होकर तुम्हारी बाहों में गिरी और तुम और तुमने उसे उठाकर नीचे फेंक दिया। तुम क्या इसे हम सब के लिए एक बार स्वीकार नहीं कर सकते कि तुमने जूलिया को मारा है? Darío अब Alma पर हमला करता है और उसकी पिस्तौल छीन लेता है। Esteban कुछ देरी से वहां पहुंचता है, वो Darío को शॉट करता है। Alma उसे सोडियम पेंथोनाल, जिसे ट्रुथ सीरम भी कहा जाता है, का इंजेक्शन लगाती है। जब उसे होश आता है, मोनिका उससे पूछती है, जूलिया को मारने के लिए तुम्हें किसने फोर्स किया था? Darío कहता है, जूलिया।